Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शेखर और आ गया हूं एक और धमाकेदार वीडियो लेकर। तो दोस्तों इसमें हम देखेंगे विश्व के प्रसिद्ध संगठन एवं संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और आयोग दोस्तों यहाँ से प्रश्न जरूर पूछता है, चाहे यूकेपीएससी, यूके ट्रिपल एससी या फिर दोस्तों और कोई एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल की, तो दोस्तों वहाँ भी यहाँ से प्रश्न जरूर बनता है, चाहे एसएससी चाहे कोई भी एग्जाम दे दोस्तों यहाँ से आपको प्रश्न देखने को जरूर से मिलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और उतने डिटेल में तो दोस्तों फिलहाल इसमें नहीं है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें जो महत्वपूर्ण होंगी उन्हें हम जानेंगे। बाकी दोस्तों इसका अगला पार्ट भी आएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा संगठन है और वन लाइन रूप में दोस्तों हम अगले पार्ट में देखेंगे। एग्जाम से पहले दोस्तों निश्चिंत रहेगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में। संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनाइटेड नेशन। पहला प्रश्न दोस्तों यहाँ से जो बनता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो 24 अक्टूबर 1945 को दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। और संस्थापक सदस्य देश दोस्तों उस समय कितने थे? वो थे दोस्तों इक्यावन। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। मुख्यालय की बात कर लेते हैं तो मुख्यालय कहाँ है संयुक्त राष्ट्र संघ का? तो ये हो जाए दोस्तों न्यूयॉर्क में है। ये आपको बिल्कुल याद रखना है, कई बार मुख्यालय आ जाता है एग्जाम में। और किस द्वीप पर दोस्तों? मैनहट्टन द्वीप पर है। ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बन सकता है। यूएन का मुख्यालय न्यूयॉर्क के मैनहट्टन द्वीप पर है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अब बात करें दोस्तों इसमें वर्तमान में कुल सदस्य देश कितने हैं? तो दोस्तों ये हैं एक सौ तिरानबे देश इसके वर्तमान में सदस्य हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के। और एक सौ तिरानबेवां देश कौन सा था? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, चाहे तो आप लिख सकते हैं। वो था दोस्तों कौन? दक्षिणी सूडान। तो दक्षिणी सूडान था दोस्तों एक सौ तिरानबेवां देश, जो कि शामिल कब हुआ था? 2011 में। तो ये प्रश्न भी दोस्तों आपने देखा होगा कहीं ना कहीं, तो इतना आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर दोस्तों अध्यक्ष लिखा हुआ है, इसे आप महासचिव कर लीजिएगा, अध्यक्ष भी कह सकते हो, इसे महासचिव से कर लीजिएगा, ज़्यादा सही रहेगा। तो महासचिव दोस्तों इसके कौन है वर्तमान में? ये है दोस्तों एंटीनियो, एंटियो, एंटोनियो गुटेरस। तो इनका नाम आपको दोस्तों जरूर से याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है दोस्तों? ये हैं एंटोनियो गुटेरस। और नौवें नंबर के दोस्तों ये हैं। और इनका संबंध किस देश से है? तो पुर्तगाल के हैं। चाहे तो दोस्तों आप इसे भी आप नोट कर सकते हैं, पुर्तगाल के हैं एंटोनियो गुटेरस, वर्तमान में नौवें महासचिव हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के। और प्रथम कौन थे दोस्तों? यूएन के दोस्तों प्रथम महासचिव थे संयुक्त राष्ट्र संघ के, यूनाइटेड नेशन के, UNO के, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। यूएनओ के प्रथम महासचिव कौन थे दोस्तों, ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखिएगा। बाकी दोस्तों जो ये सचिव होते हैं इनके, ये कितने वर्षों के लिए चुने जाते हैं, ये दोस्तों पाँच वर्षों के लिए चुने जाते हैं, तो ये भी याद रखेगा। तो बढ़ते दोस्तों आगे, आधिकारिक भाषाएं। तो भाषाएं कितनी है दोस्तों, यहाँ छह भाषाएं हैं, इनमें से कौन सी नहीं है, ऐसी प्रश्न बन सकता है, या फिर किन भाषाओं में इनमें से कार्य होता है। जैसे अंग्रेजी भाषा है संयुक्त राष्ट्र संघ की, फ्रेंच है, अरबी, चीनी, रूसी, स्पेनिश। इसमें से दोस्तों दो भाषाएं ऐसी है जिनमें कि यूएन में कार्य होता है, तो वो कौन कौन सी दोस्तों, एक तो है अंग्रेजी और एक है फ्रेंच। ये दो ही आपको बिल्कुल याद रखिए, इनमें दोस्तों यूएन में कार्य होता है, तो ये दोस्तों आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते दोस्तों आगे, बाकी यहाँ पर आगे दे रखा है संयुक्त राष्ट्र संघ के छह प्रमुख अंग हैं। उससे पहले दोस्तों एक और चीज कि एग्जाम में बनेगा कि यूएन की, यूनाइटेड नेशन की प्रथम बैठक कब हुई थी, यूएन की प्रथम बैठक कब हुई थी, चाहे तो दोस्तों आप इसे नोट कर सकते हैं। तो ये हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ बावन में। अब दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के छह प्रमुख अंग, अब दोस्तों यहाँ पर सिर्फ मैंने शॉर्ट में लिख रखा है, बाकी दोस्तों अगली वीडियो में हम बात करेंगे इनके बारे में अलग से, क्योंकि दोस्तों इसमें लगभग हम बहुत सारे संगठनों के बारे में पढ़ने वाले हैं यहाँ पर। तो जैसे महासभा है दोस्तों, जनरल असेंबली महासभा है, विश्व की लघु संसद भी इसे कहा जाता है, सुरक्षा परिषद है, इसके बारे में भी देखेंगे आगे, और आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, सचिवालय, न्यास परिषद। दोस्तों ये छह संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग हैं। अब दोस्तों बढ़ते हैं आगे, बाकी इसमें अभी इतना ही रखते हैं, बाकी बहुत जल्दी इस पर आ चुके दोस्तों ये शॉर्ट शॉर्ट में लगभग लगभग, क्योंकि बहुत सारे के बारे में हमने अभी देखना है इसमें। बाकी ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर। अगला है दोस्तों बिम्स्टेक, अगला है ये हो गया हमारा, नहीं नहीं सार्क है, पहले सार्क देख लेते हैं। सार्क, तो सार्क है दोस्तों यहाँ पर दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, South Asian Association for Regional Cooperation. दोस्तों ये हो जाएगा ये सार्क का जो फुल फॉर्म है ये मैंने आपको बताई। और स्थापना कब हुई दोस्तों सार्क की, ये हो जाएगा आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचानवे। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी मुख्यालय कहाँ है ये भी प्रश्न बनेगा सार्क का, तो ये हो जाएगा काठमांडू में। महासचिव कौन है दोस्तों, इसाला रुवान वीराकोन दोस्तों ये है इसके महासचिव, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। सार्क के दोस्तों सदस्य देश यहाँ पर दिए हुए हैं, कितने सदस्य देश हैं सार्क के, तो आठ सदस्य देश हैं। कौन कौन से दोस्तों, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका।
दोस्तों म्यांमार नहीं है, क्योंकि ये भी प्रश्न बनता है तो ऑप्शन में रहता है कि म्यांमार है नहीं है, तो म्यांमार नहीं है तो इनमें से कौन सा नहीं है, इस तरह से प्रश्न बनता है, तो म्यांमार नहीं है। बाकी और भी जो ऑप्शन होंगे तो इन्हें जरूर से याद रख लीजिएगा। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अगला प्रश्न है बिम्स्टेक, तो Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. दोस्तों इसके बारे में आप देख लेते हैं। तो इसकी स्थापना दोस्तों कब हुई थी, सबसे पहले बिम्स्टेक के बारे में यहाँ पर हम जान लेते हैं। तो इसकी स्थापना दोस्तों कब हुई थी, तो ये हो जाएगा 6 जून उन्नीस सौ सतानबे को इसकी स्थापना हुई थी। तो ये आपको दोस्तों बिल्कुल याद रखना है, उन्नीस सौ सतानबे जरूर से याद रखिएगा। और बाकी दोस्तों यहाँ पर इसका जैसे मुख्यालय दिया हुआ है, तो मुख्यालय का दोस्तों इसका ढाका में है। वर्तमान महासचिव याद कर लीजिए। और सदस्य देश दोस्तों कितने हैं बिम्स्टेक में, तो ये सात देश है दोस्तों, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। कौन कौन से हैं, बांग्लादेश हो गया, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। तो इन देशों का दोस्तों नाम आपको जरूर से याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। अब है दोस्तों यहाँ पर आता है हमारा आसियान। तो आसियान के बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं। यहाँ पर Association of South East Asian Nation, इसके बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं हम। सबसे पहला दोस्तों जो प्रश्न बनता है एग्जाम में कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो स्थापना दोस्तों 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। पहला प्रश्न यही बनेगा। वनडे एग्जाम की दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, अगर आप बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ तो अलग तरीके से आपको लिखना होता है। तो वनडे एग्जाम के लिए दोस्तों जो प्रश्न बनता है उस पर हम यहाँ पर सिर्फ बात कर रहे हैं। मुख्यालय का है, मुख्यालय भी आता है तो ये दोस्तों जकार्ता इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है आसियान का। अगला दोस्तों महासचिव दिया हुआ है कि वर्तमान में इसके महासचिव कौन है, तो ये दोस्तों लिम लॉक होई इसके महासचिव हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आसियान में कितने देश हैं, दोस्तों दस देश हैं। अब इनमें आ सकता है कि इनमें से कौन सा आसियान का सदस्य देश नहीं है, तो याद रखिएगा Cambodia, Brunei, Brunei, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Philippines, Thailand या वियतनाम, सॉरी थाईलैंड, वियतनाम। दोस्तों ये इसके सदस्य देश हैं। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अब दोस्तों एससीओ, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, दोस्तों इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर स्थापना कब हुई थी, तो 2001 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ है एससीओ का, दोस्तों ये है बीजिंग चीन में। बाकी महासचिव कौन है वर्तमान में इसके, तो ये दोस्तों झांग बिंग, तो याद रखेगा। सदस्य देश दोस्तों यहाँ पर दिए हुए चीन है, और रूस है, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Pakistan, तो इतने तो किस्तान वाले ही देश हैं। और बाकी भारत भी है इसका। वर्ष 2017 में दोस्तों भारत और पाकिस्तान को इसके सदस्य का दर्जा मिला, सदस्य देश का दर्जा मिला कब? 2017 में एससीओ का। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। अब है दोस्तों नाटो। नाटो से प्रश्न दोस्तों बन सकता है आने वाले एग्जाम में। नाटो दोस्तों क्या है, नाटो के बारे में देख लेते हैं यहाँ पर। NATO North Atlantic Treaty Organization. तो नाटो के दोस्तों पहली बात की फुल फॉर्म आ सकती है एग्जाम में, वनडे एग्जाम के दोस्तों खासतौर से मैं बात कर रहा हूँ। तो पहली बात ये आपको याद रखना है। स्थापना कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ उनपचास में नाटो की स्थापना हुई थी। तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों नाटो की स्थापना हुई थी, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी मुख्यालय क्या है? तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका मुख्यालय है नाटो का। ये प्रश्न बन सकता है एग्जाम में। सदस्य देश दोस्तों नाटो के कितने हैं? तो 30 देश नाटो के सदस्य हैं। तीसवां देश दोस्तों कौन सा है? ये प्रश्न एग्जाम बन सकता है। तो ये दोस्तों मिसोडोनिया, मिसोडोनिया नामक दोस्तों जो देश है ये हमारा तीसवां सदस्य देश है। और बाकी महासचिव दोस्तों ये है यहाँ पर जेंस स्टोल्टेनबर्ग, तो इनके नाम याद रख लीजिए। ये तीसवें सॉरी तीसवां सदस्य देश दोस्तों मेसिडोनिया है। बाकी महासचिव के बारे में मैंने आपको बता दिया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। 2019 में दोस्तों ये बना था मेसिडोनिया, 2019 में बना था ये तीसवां सदस्य देश। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर प्रश्न नहीं है ओपेक। दोस्तों इनसे प्रश्न जरूर बनता है एग्जाम में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। ओपेक से दोस्तों अभी प्रश्न आप अगर आपने वीडियो का एग्जाम दिया होगा तो कोई एक प्रश्न था उसमें वेनेजुएला जहाँ तक मुझे याद है उसका सही उत्तर था। बाकी कौन सा इनमें से देश है करके कुछ इस तरह से प्रश्न बना था। तो इसे देख लेते हैं ओपेक के बारे में। Organisation of the petroleum exporting countries. तो स्थापना दोस्तों ओपेक की कब हुई थी? तो 1960 में हुई थी बगदाद में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। ओपेक की स्थापना 1960 में बगदाद में हुई थी। मुख्यालय कहाँ है इसका? तो बीना ऑस्ट्रिया में इसका। ऑस्ट्रेलिया दोस्तों नहीं है, ये है ऑस्ट्रिया। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड वो अलग है। तो वीना दोस्तों ये है ओपेक का यहाँ क्या है मुख्यालय है। सदस्य देश दोस्तों ओपेक में कितने हैं? तो तेरह सदस्य देश हैं। ईरान, इराक, कुवैत, लीबिया, संयुक्त अरब अमीरात, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, Gabon, Angola, Equatorial Guinea, Venezuela और कांगो। दोस्तों ये इसमें जो है प्रमुख देश हैं। तो इनके बारे में दोस्तों थोड़ा बहुत देख लीजिएगा कि कौन-कौन से कौन-कौन से नहीं है। अब है दोस्तों ब्रिक्स।
तो यहाँ से भी दोस्तों एग्जाम प्रश्न देखने को मिलता है ब्रिक्स के बारे में, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ब्रिक्स दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जैसे कि नाम से स्पष्ट है, बी से दोस्तों क्या हो जाएगा? ब्राजील, आर से रूस, आई से इंडिया, सी से चीन, एस से दक्षिण अफ्रीका। तो दोस्तों ये आसान है, ब्रिक्स सदस्य देश कौन कौन से हैं ये हमने यहाँ पर जान लिए कि ब्रिक्स में दोस्तों कितने सदस्य देश हैं, तो पाँच सदस्य देश हैं। वर्ष 2006 में न्यूयॉर्क में ब्रिक राष्ट्र के विदेश मंत्रियों का एक अधिवेशन हुआ था और इसी अधिवेशन के दौरान भारत, ब्राजील, रूस व चीन ने मिलकर ब्रिक की स्थापना करने पर चर्चा की। इसके तीन साल बाद 2009 में इन देशों ने रूस में अपना प्रथम सम्मेलन किया। ब्रिक का दोस्तों जो ब्रिक्स है इसका जो पहला सम्मेलन दोस्तों कब हुआ था? तो 2009 में रूस में अपना प्रथम सम्मेलन किया। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और दो पहले दोस्तों ब्रिक ही था ये, फिर 2010 में दोस्तों दक्षिण अफ्रीका जुड़ गया तो एस आ गया उसमें, एस साउथ अफ्रीका आ गया दोस्तों। 2010 में दक्षिण अफ्रीका भी इसमें जुड़ गया था ब्रिक्स में, ब्रिक में, फिर हो गया दोस्तों ये ब्रिक्स। इसे आर पाँच के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि दोस्तों इनकी जो मुद्राएं हैं, जैसे क्योंकि मुद्राएं कौन कौन सी हैं, riyal, rouble, I India, C renminbi, S rand. तो आर फाइव के नाम से दोस्तों इसे जाना जाता है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। 2022 में दोस्तों ब्रिक्स की जो अध्यक्षता की जाएगी दोस्तों किस देश के द्वारा की जाएगी? तो चीन के द्वारा ब्रिक्स की अध्यक्षता की जाएगी 2022 में, यानी कि इस साल। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। एक प्रश्न दोस्तों जो यूकेपीएससी ने पूछा था कि जो ब्रिक्स शब्द है, ब्रिक्स शब्द जो है इसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ब्रिक्स शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों जिम ओ नील ने। जिम ओ नील ने ब्रिक्स शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। तो ये भी आपको याद रखना है। तो बढ़ते दोस्तों आगे। अब दोस्तों यहाँ पर ADB, Asian development bank, एशियाई विकास बैंक। तो यहाँ से दोस्तों जो प्रश्न बनता है, पहला प्रश्न यही बनता है एग्जाम में, किसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ में, 19 दिसंबर 1966 को एशियाई विकास बैंक की स्थापना हुई थी। ये आपको याद रखना है। मुख्यालय कहाँ है? तो मनीला फिलीपींस में दोस्तों एडीबी का मुख्यालय है। सदस्य देश अड़सठ है। अध्यक्ष कौन है दोस्तों? मास तत्सुगु अस्कावा इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में। तो इतना दोस्तों आपको एशियाई विकास बैंक से याद रखना है। ज़्यादा फिलहाल एग्जाम में नहीं आएगा, ज़्यादा आएगा दोस्तों आप देख लीजिएगा, बाकी और भी अपनी तरफ से मेहनत कर लीजिएगा। अब है दोस्तों यहाँ पर हमारा डब्ल्यू टी ओ, यानी कि दोस्तों डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना दोस्तों कब हुई थी? उन्नीस सौ पचानबे में हुई थी। एक जनवरी उन्नीस सौ पचानबे में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी विश्व व्यापार संगठन की। मुख्यालय कहाँ है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में दोस्तों इसका मुख्यालय है। और दोस्तों ये गैट का उत्तराधिकारी है। ये प्रश्न भी एग्जाम बनता है कि विश्व व्यापार संगठन किसका उत्तराधिकारी है? तो गैट का। तो गैट की फुल फॉर्म भी कई बार आती है। तो जर्नल, जी से हो गया जर्नल, ए से हो गया agreement on traffic and trade. ये दोस्तों गैट की फुल फॉर्म है, ये भी आपको बिल्कुल याद रखनी है। बाकी डब्ल्यू टी ओ में वर्तमान में कितने सदस्य देश हैं? तो एक सौ चौंसठ दोस्तों इसके सदस्य देश हैं, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अगला है दोस्तों डब्ल्यू एच ओ, यानी कि दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसकी स्थापना दोस्तों 1948 में हुई थी। डेट भी आपको याद रखनी है, सात अप्रैल 1948 को। क्योंकि दोस्तों सात अप्रैल को आप सभी को पता है कि क्या मनाया जाता है, तो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। तो क्योंकि दोस्तों सात अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई है विश्व स्वास्थ्य संगठन की, तो इस वजह से दोस्तों ये मनाया जाता है। मुख्यालय कहाँ है? तो मुख्यालय दोस्तों इसका भी जिनेवा स्विट्जरलैंड में ही है। ये भी आपको दोस्तों बिल्कुल याद रखना है। और भारत की दोस्तों अमृता कौर जो हैं वो डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की अध्यक्ष रह चुकी हैं, ये भी आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों आगे। बाकी डायरेक्टर जनरल कौन है? टेड्रोस एडोनम, ये इसके दोस्तों वर्तमान में अध्यक्ष हैं। अब दोस्तों जिनेवा में कुछ प्रमुख संगठन है, इनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं, बाकी वैसे बहुत कुछ है। डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन दोस्तों इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। विश्व व्यापार संगठन इसे भी देख लिया है। डब्ल्यू I P O यानी कि दोस्तों विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, इसकी स्थापना दोस्तों लिख लीजिए उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। अगला है विश्व मौसम संगठन। तो पहली बात दोस्तों ज़्यादा इनसे प्रश्न नहीं बनता, मुख्यालय कहाँ है, बाकी स्थापना कब हुई थी अगर आ गया तो इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी विश्व मौसम संगठन की डब्ल्यू एम ओ की। अगला दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन I L O, ये भी प्रश्न बनता है कि ये कहाँ है, तो जिनेवा में है। और इसके अलावा दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ये महत्वपूर्ण है, इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी, ये महत्वपूर्ण है, इसे जरूर से याद रख लीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। बाकी डेट के साथ याद रखना चाहते हैं तो 11 अप्रैल 1919 को दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी। I R O अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस संगठन दोस्तों ये भी कहाँ है, तो जिनेवा में है। बढ़ते हैं आगे। अब है दोस्तों I M F, international monetary fund I M F, इसके बारे में दोस्तों हम कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जान लेते हैं।
इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों, यहाँ पर लिखा नहीं है। स्थापना इसकी कब हुई थी सबसे पहले इसे जान लेते हैं। स्थापना दोस्तों इसकी हुई थी 27 दिसंबर 1945 को। 27 दिसंबर 1945 को आईएमएफ की स्थापना हुई थी। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। मुख्यालय कहाँ है तो वॉशिंगटन डीसी में है। मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है तो क्रिस्टलिन जॉर्जिवा है। डिप्टी कौन है तो गीता गोपीनाथ है। इतना आपको याद रखना है। आगे दोस्तों आईएमएफ में कितने सदस्य देश हैं तो 190 सदस्य देश हैं आईएमएफ में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे लिख लीजिएगा, यहाँ पर नहीं लिखा है। तो आईएमएफ में दोस्तों कितने सदस्य देश हैं, 190 सदस्य देश हैं। 190वां सदस्य देश दोस्तों कौन सा था, वो था दोस्तों एंडोरा। तो ये भी याद रख लीजिएगा, 190वां सदस्य देश कौन सा है, एंडोरा। ये भी आपको दोस्तों बिल्कुल याद रखना है। आईएमएफ से दोस्तों अभी हाल ही में प्रश्न पूछा गया था कि world economy world economy world economy outlook report कौन जारी करता है, दोस्तों ये आईएमएफ ही जारी करता है। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी स्थापना यहाँ पर नहीं लिखा है, एक बार फिर से बता देता हूँ। 27 दिसंबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी आईएमएफ की। दोस्तों ये जो आईएमएफ है और इसके अलावा जो विश्व बैंक है जो अभी आ रहा है, इसकी दोनों की स्थापना दोस्तों ब्रिटेन वुड्स समझौता के तहत 27 दिसंबर 1945 को हुई थी। तो आ गया दोस्तों यहाँ पर हमारा कौन, वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक। तो विश्व बैंक की स्थापना 27 दिसंबर 1945 को ही हुई थी और इसमें दोस्तों एक सौ नवासी देश हैं। विश्व बैंक सॉरी विश्व बैंक में कितने सदस्य देश हैं तो एक सौ नवासी देश हैं। अभी हमने देखा दोस्तों आईएमएफ, आईएमएफ में कितने देश हैं, एक सौ नब्बे देश हैं। एक सौ नब्बेवां देश एंडोरा था, वो मैंने अभी आपको बताया था। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी प्रेसिडेंट कौन है इसके, तो डेविस मालपास। तो इनका नाम दोस्तों जरूर से याद रखिए, एग्जाम प्रश्न बन सकता है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अब है दोस्तों यहाँ पर यूनेस्को। बाकी दोस्तों इनके बारे में हम वर्णन रूप में भी बहुत जल्दी आपके लिए प्रश्नों की सीरीज लेकर आएंगे, वर्णन रूप में जो कि पूछे गए प्रश्न भी और कुछ नए प्रश्नों को भी देखेंगे। अगला दोस्तों यूनेस्को। पहला प्रश्न यही बनता है कि यूनेस्को का जो स्थापना है वो कब हुई थी, तो 1945 में दोस्तों यूनेस्को की स्थापना हुई थी। और मुख्यालय कहाँ है, तो पेरिस फ्रांस में इसका मुख्यालय है। ये भी दोस्तों न जाने कई बार एग्जामों में प्रश्न पूछा जा चुका है। और यूनेस्को दोस्तों मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत बायोस्फीयर रिजर्व की घोषणा करता है। तो यूनेस्को की स्थापना 1945 में, मुख्यालय फ्रांस में है, पेरिस फ्रांस में है। इतना जरूर से याद रखिएगा, एग्जाम प्रश्न बन सकता है। अगला दोस्तों UNCF, United Nation Children Fund, इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों, ये हुई थी उन्नीस सौ छियालीस में। मुख्यालय दोस्तों इसका कहाँ, न्यूयॉर्क में।
अब दोस्तों ज़्यादा नहीं है, बस आज इतना ही करते हैं, बाकी अगले दिन फिर देखेंगे, क्योंकि और भी बहुत सारे संगठन हैं, उनके बारे में दोस्तों जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगला दोस्तों महत्वपूर्ण है आईएसए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये ज़रूर बनता है यहाँ से कि इसका पहली बात दोस्तों मुख्यालय का है, इसको लेकर भी कई प्रश्न बनते हैं। तो गुरुग्राम दोस्तों हरियाणा में, गुरुग्राम दोस्तों वही है गुड़गांव, जो पहले तक गुड़गांव था उसका नाम बदलकर गुरुग्राम, तो गुरुग्राम हरियाणा में है आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मुख्यालय। स्थापना दोस्तों 2015 में हुई थी, 30 नवंबर 2015 को दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और इसका दोस्तों 101वां देश जो शामिल हुआ था दोस्तों, क्योंकि ये अमेरिका शामिल हुआ था तो उसका क्रम था 101वां, बाकी 124 या कितने देश अभी वर्तमान में हो गए, तो ये भी याद रखेगा। और डायरेक्टर जनरल कौन है, तो ये है दोस्तों अजय माथुर, तो इनका नाम भी दोस्तों आपको बिल्कुल याद रखना है। दोस्तों इसमें मैंने आपको बताया विश्व के कुछ प्रमुख संगठन के बारे में जाने, और इसके अलावा कुछ चीज़ें दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें इसमें जो कुछ अलग है। अब दोस्तों कुछ चीज़ें रह गई हैं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे संयुक्त राष्ट्र, बाल कोष, यूनिसेफ और भी कई चीज़ें हैं, वो भी मैंने आपको नहीं बताया इसमें। बाकी और भी जैसे कई संगठन हैं जो रह गए हैं, तो उन्हें हम दोस्तों अगली वीडियो में देखेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। बाकी अपनी तैयारी करते रहिए, अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।